सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज के अपनी इस बेहतरीन वीडियो को। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ही किसी को बता रही, कह रही कि मैं एक बहुत साधारण लड़की हूँ। इस इंग्लिश में बोलेंगे I am very down to earth girl. किससे कह रही है कि तुम एक सीधे इंसान हो। इंग्लिश में बोलेंगे यानी बहुत सीधे हो तुम, चालबाज नहीं हो। तो कह रही है कि you are a straightforward person, you are a straightforward person, यानी तुम एक बहुत सीधे इंसान हो। You are a straightforward person. तुम हमेशा खुल के बोलते हो। इंग्लिश में कैसे बोलेंगे हम इसे? You always speak your mind. इसका मतलब है कहने का कि जो तुम्हें कहना होता है ना तुम कह देते हो, जो भी तुम्हारे माइंड में आता है तुम बोल देते हो, तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता सामने वाले को कैसा लग रहा है, तुम बहुत सीधे इंसान हो। बता रही है कि you always speak your mind, you always speak your mind, यानी तुम हमेशा खुल के बात करते हो, तुम बात को घुमा फिरा के नहीं करते। You always speak your mind. तुम घुमा फिरा के बात नहीं करते। घुमा फिरा के बात करने का मतलब होता है बीट अराउंड द बुश। इसका मतलब होता है बीट अराउंड द बुश का घुमा फिरा कर बात करना। तो कह रही है कि you don't beat around the bush, you don't beat around the bush, यानी तुम इधर उधर की घुमा घुमा के बात नहीं करते। इसलिए इससे कह रही है कि you always speak your mind, तुम हमेशा माइंड में जो होता है वो बोल देते हो, तुम हमेशा खुल के बोलते हो। You always speak your mind, you don't beat around the bush, तुम इधर उधर की बात नहीं करते। अब आगे कह रही है कि तुम उनमें से नहीं हो जो चिकनी चुपड़ी बात करते हैं। कुछ लोग होते हैं ना जो मीठी मीठी बात करते हैं, मीठी मीठी बात करके दूसरों को अपना काम करवाते हैं। तो बता रही है कि you are not one to sugar coat things. Sugar coat things मतलब होता है चिकनी चुपड़ी बात करना, मीठी मीठी बात करना। तो कह रही है कि you are not one to sugar coat things, यानी तुम बात को शुगर कोट्स नहीं करते, चिकनी चुपड़ी बात नहीं करते, सीधी बात करते हो तुम। बता रही है कि यही बात मुझे तुम्हारी सबसे अच्छी लगती है कि तुम बात को बढ़ा चढ़ा कर नहीं बताते। बात को बढ़ा चढ़ा कर बताना, इसके लिए हम इंग्लिश में बोलते हैं एग्जेजरेट। तो बता रही है कि this is what I like most about you, तुम्हारी मुझे यही सबसे अच्छी बात लगती है। This is what I like most about you, you don't tell things by exaggerating them, तुम बात को एग्जेजरेट, एग्जेजरेट करके नहीं बताते, बढ़ा चढ़ा कर नहीं बताते। You don't tell things by exaggerate, exaggerating them, you don't tell things by exaggerating them, यानी तुम उन्हें एग्जेजरेट करके नहीं बताते, बढ़ा चढ़ा कर नहीं बताते। This is what I like most about you, तुम्हारी यही बात मुझे अच्छी लगती है। तुम्हारा सीधा साधा स्वभाव सराहनीय है। बता रही कि your straightforward nature is commendable. Commendable है मतलब तारीफ़ के काबिल है। जो तुम्हारा है साधारण इंसान है, सीधा साधा जो स्वभाव है तुम्हारा, वो तारीफ़ के काबिल है। इसके लिए हम इंग्लिश में बोलते हैं कमेंडेबल। बता रही है कि your straightforward nature is commendable, your straightforward nature is commendable, तुम्हारा सीधा साधारण स्वभाव कमेंडेबल है, यानी तारीफ़ के काबिल है। तुम पर लोग भरोसा करते हैं। You are someone people can trust, यानी तुम ऐसे इंसान हो जिस पर लोग भरोसा कर सकते हैं। You are someone people can trust, you are someone people can trust, यानी तुम पर लोग भरोसा कर सकते हैं। You are someone people can trust.
लेकिन ये दुनिया बुरे लोगों से भरी पड़ी है। आगे कह रही है कि but this world is filled with bad people, but this world is filled with bad people. कह रही है कि लेकिन ये दुनिया बुरे लोगों से घिरी पड़ी है। But this world is filled with bad people. आज के समय में ईमानदार लोगों का ज़िंदगी गुजारना आसान नहीं है। बता रहे कि in today's time it's not easy for honest people to get by. Get by करना है नहीं गुजारा करना। आज के समय में इस दुनिया में सीधे साधे इंसान के लिए गुजारा करना मुश्किल है। बता रहे कि इन टुडेज टाइम, आज के समय में इट्स नॉट ईजी, आसान नहीं है, फॉर ऑनेस्ट पीपल, ईमानदार लोगों के लिए, टू गेट बाय, ज़िंदगी गुजारना। यहाँ हर कोई दूसरे की शराफत का फ़ायदा उठाता है। इंग्लिश में बोलेंगे here everyone exploits the decency of others. Decency मतलब होती है शराफत, एक्सप्लॉइट का मतलब होता है शोषण करना, फ़ायदा उठाना। तो बता रही है कि हेयर एवरी वन एक्सप्लॉइट्स, यहाँ पर हर कोई एक्सप्लॉइट करता है द डिसेंसी, शराफत का, ऑफ अदर्स, दूसरे लोगों की यहाँ शराफत का हर कोई फ़ायदा उठाता है। यहाँ ईमानदार लोगों का हर कोई फ़ायदा उठाता है। All the honest people here are taken advantage by everyone. All the honest people here, यानी यहाँ जितने भी ईमानदार लोग हैं, आर टेकन एडवांटेज, उनका फ़ायदा उठाया जाता है बाय एवरीवन, हर किसी के द्वारा। वे लोग जो ईमानदार हैं यहाँ उनकी ज़िंदगी मुश्किल है। For those who are honest life is hard to live here. For those who are honest life is hard to live here, यानी जिस शहर में तुम आए हो ना, यहाँ ईमानदार लोगों की ज़िंदगी मुश्किल है। For those who are honest life is hard to live here. इसलिए यहाँ किसी पर ज़्यादा भरोसा मत करना। Therefore don't trust anyone too much here. Therefore don't trust anyone too much here, इसलिए यहाँ पर किसी पर ज़्यादा भरोसा मत करना। Therefore don't trust anyone too much here. या ऐसे बोल सकते हैं कि that's why don't rely too much on anyone here, इसलिए यहाँ ज़्यादा किसी के भरोसे मत रहना। That's why don't rely too much on anyone here. ज़्यादातर लोग जैसे दिखते हैं वैसे होते नहीं हैं। ऐसा होता है ना कि लोग दिखते कुछ हैं पर होते कुछ हैं। तो यहाँ पर ये बताना चाह रही है कि how people appear doesn't necessarily reflect who they are. यहाँ पर कह रही है कि जैसे लोग दिखते हैं ना, ये ज़रूरी नहीं है कि वे वो ही हो जो दिख रहे हैं, वो रिफ्लेक्ट जो कर रहा है वो ही हो, ऐसा नहीं है। How people appear doesn't necessarily reflect who they are. आगे देखते हैं, ज़्यादातर लोग जैसे दिखते हैं वैसे नहीं होते। ऐसे भी कह सकते हैं कि look can be deceiving. Deceiving यानी जो लुक है वो झूठा हो सकता है, मतलब जो तुम्हें दिख रहा है वो ऐसा नहीं है कि वो सच ही हो। लुक्स कैन बी डिसीविंग, जो दिखावा है, जो लोग दिखते हैं वो झूठे भी हो सकते हैं। Most people aren't as they seem, ज़्यादातर लोग जैसे दिखते हैं वैसे होते नहीं हैं। Most people aren't as they seem.
देखते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर ही कह रही है कि मुझे बताओ टॉम के साथ उसके बाद क्या हुआ। इस इंग्लिश में बोलेंगे tell me what happened afterwards with Tom.
Tell me what happened afterwards with Tom. यहाँ पर आफ्टरवर्ड्स का यूज हुआ है के बाद के लिए, उसके बाद। तो कह रही है कि टेल मी, मुझे बताओ, व्हाट हैपेंड आफ्टरवर्ड्स, उसके बाद क्या हुआ, विद टॉम, टॉम के साथ। उसके बाद जो होता है वो एक अलग बात है। यहाँ पर ये कह रही है कि what happens afterwards is another matter entirely. What happens afterwards is another matter entirely, यानी उसके बाद जो होता है वो एक बिल्कुल अलग बात है। अगर तुम इसे छूती हो तो इसके बाद तुरंत अपने हाथ धो लेना। तो यहाँ पर किसी ऐसी चीज़ को धो रही है जिससे बहुत ज़्यादा खतरा है, तो कह रहा है कि if you do touch it, if you do touch it यानी अगर तुम इसे छूती हो। यहाँ पर हम डू भी हटा सकते हैं, यहाँ पर ये जोर दे के बात कह रहा है इसलिए हम डू का यूज़ कर रहे हैं। If you do touch it यानी अगर तुम इसे छूती हो, wash your hands immediately afterwards, तो इसके तुरंत बाद अपने हाथ धो लेना। If you do touch it wash your hands immediately afterwards, अगर तुम इसे छूती हो तो इसके तुरंत बाद अपने हाथ धो लेना, नहीं तो 20 मिनट में तुम्हारी मौत हो जाएगी। Otherwise you will be dead in 20 minutes. Otherwise you will be dead in 20 minutes, नहीं तो इस 20 मिनट के अंदर तुम्हारी मौत हो जाएगी। Otherwise you will be dead in 20 minutes. अगर वो कहता है वो तुम्हें मारेगा तो इसे हल्के में मत लेना। तो इस लड़की को किसी ने मारने की धमकी दी है तो इसे समझा रहा है, कह रहा है कि अगर वो कहता है कि वो तुम्हें मारेगा तो इसे हल्के में मत लेना। If he says he will kill you don't take it lightly. If he says he will kill you don't take it lightly, यानी अगर वो कहता है कि वो तुम्हें मारेगा तो इसे हल्के में मत लेना। If he says he will kill you don't take it lightly. तो ये कह रही है कि मैंने उसकी बातों को हल्के में नहीं लिया। I didn't take his words lightly.